जाहिन दोस्तो मैं दिनेश दिनेश मैस अलफा क्लासिस पे आप सुब का वेलकम करता हूँ अभी मैं जो पढ़ाने वला हूँ वो चेप्टर का नाम पॉलिनोमियल मैं इकदम जीरो लिवल से स्टार्ट कर रहा हूँ ऐसे ही मैं चेप्टर का नाम भी दे रखा हूँ पॉलिनोमियल फ्रॉम जीरो लिवल से आपका स्टार्ट होगा जीरो लिवल से स्टार्ट होगा पॉलिनोमियल क्लास 7, 8 से ही पढ़ना है हलाकि हमें से बहुत सारे प्यारे छात्र एवं छात्राएं पॉलिनोमियल नहीं पढ़ पाते हैं जिनकी वज़े से क्लास 10 में परिसानिया बढ़ जाती है उन सब को ध्यान में रखते हुए मैं ये सिरीज स्टार्ट किया हूँ पॉलिनोमियल का जीरो लेवल इससे पहले मैं सर्किल का भी जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहा करके वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ उसे भी आप जाके देख सकते हैं चलिए बिना देर की हुए चप्टर की शुरुआत करते हैं चप्टर में कुछ इस तरह से पढ़ना है फर्स्ट इंट्रोडक्शन पढ़ाऊंगा मैं आपको उसके पार जीरो जाफ पॉलिनोमियल क्या होता है हलाकि इसे हम सब बुक में भी और टीचर लोग भी छोड़ देते हैं फिर भी हमने सोचा है अगर जीरो लेवल से स्टाट कर ही रहा हूं तो क्यों न मैं जीमेट्रिकल मिनिंग भी आप लोग को साथ में बताते जाओं ताकि कभी आप NTSC या JE का तयारी किये तो आपका फाउंडेशन क्लियर है रिलेशन बिट्विन जीरो अन कॉफिसेंट आप पॉलिनोमियल यह भी मैं डिसकस करूंगा लास्ट बट नॉट दा लेस्ट डिवीजन अलगोरिद्म डिवीजन अलगोरिद्म आप इसे इग्नो नहीं कर सकते हैं डिवीजन अलगोरिद्म आफ पॉलिनोमियल तो चलिए शुरू करते हैं इंतरुक्षाइ शुरूक्षाइ वेरी mathematics तो वह ऐसा expression expression कहने का मतलब जो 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 भेरियेवल जो भेरियेवल मैं color change कर लेता हूं ताक कि आप सब को दीखे जो भेरियेवल और constant के बीच में relation को बताता यह is 3x plus 2 यह क्या हो गया expression हो गया this is called expression when it is equated to 0 then it becomes equations बास समझ में आ रही है I think बास समझ में यह 3x plus 2 क्या है this is called expression जिसमें constant भी है भेरियेवल भी है अगर हम इसको 0 से equate कर दिये 0 से equate कर दिये क्या बनेंगा equations I think आपको clear हो गया होगर expression और equation में क्या difference है कर दूसरा एक्जामपल भी आप इस तरह से लिख सकते हो ऐसे ऐसे x plus 3 यह भी है 3y minus 8 यह भी है और यह सब क्या है expression एक तरह का है है जो algebraic expression जिसमें variable constant और प्लस माइनस साथ से जुराद है चलिए नेक्स की तरह बढ़ते consider the expression इस expression को consider करते हैं consider the expression 5x q minus 4xyz plus 8 in the expression 5x q यह कॉमा है 4xyz 8 अर्दा टर्म यह सब क्या करता टर्म अगर कोई एक साथ लिख दो कितना है यहां पर लिख दो 5x q minus 4xyz प्लस गेड़ अगर हम इच टर्म को अलग अलग कर लें यहां से 5x को 5x q को अलग कर लिए फिर उसको माइनस 4xyz को यह क्या टर्म कहलाता है टर्म को ही एक साथ एड़ करके टर्म को एक साथ एड़ करके क्या बनाते हैं एक स्प्रिसर मनाते है टर्म्स आड़ एड़ टो फॉर्म एक स्प्रिसं टर्म स्टम्स देम्शल अर फॉर्म अलग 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 पोलिनोमिल्स पोलिनोमिल्स का दिफेंस मालब चल्या टर्म क्या हता इंडिविज्वल मेंबर ऑफ है इजिनोन अस्टर तर्म जैसे अलग अलग कर दो 5 इसको लग अलग करते हो तो क्या बन जाएगा अगर्व टर्मी एक साथ एड़ कर दो तर्म आके मिल के बन जाए जिसका कॉफिशेंट नंजीरो रहे मतलब एक्स एक्सक्वाइर इसका क्या मतलब कॉफिशेंट कितना वन इसका यह मतलब 0 0 दे दोगे तो पॉलिनमेल बनेगा नहीं इसलिए क्या लिखा नंग निगेटिव इंटीजर एज एक्सपोनेंट्स पर इस पर जो पावर रहे न जैसे एक्स पर पावर इंटीजर जैसे दो रहे एक्स पर पावर तीन रहे अगर एक्स पर पावर माइनस फाइब है तो यह पॉलिनमेल नहीं क्यों इस पर पावर कितना निगेटिव आ गया बात समझे है, variable पे power, variable पे power हमेशा positive रहेगा, तभी polynomial होगा, अगर तुम से पुछा जाए, क्या ये, क्या ये, एक polynomial है, 3x-2-5, this is not a polynomial, क्यों, क्योंकि जो variable है, यहां क्योंकि variable है, इस पे power क्या है, नीगेटी बला है, ठीरी रूट एक्स प्लस फाइब, यह इंटीजर नहीं है, एक्स पर पावर कितना आगया, वन वाइटो, ना, रूट एक्स कहीं पर रूट एक्स लिखा हुआ हुआ, इसका मतलो एक्स पर पावर, वन बाइटो, बात समझ में आ रहा, तो यह एक polynomial नहीं ह कि ठीरी एक्स स्क्वाइड तो सही है, बट फाइब पर पावर कितना एक्स पर पावर माइनस वन आ जाएगा, इसको उपर करेंगे, तो माइनस वन आ जाएग, यह पॉलिनोमियल मैंने समझ रखा, एक्सप्रेशन समझ रखा है, आगे बढ़ते हैं, पॉलिनोमियल का सम्झ आ जाएगा 14 समें गचान भी पॉलिजात, फॉलिएव थे कि इलाएगा 14 सम चाहिए कन रखा असा कहना 12 एक वांनोमियल एफ ट्रॉ्टम्स कोई स्प erfolgschocyst जिसमें दो टांब एगा वाई का मतलब हिस्टो दो मौनों का मतलब सिंगल कि भिलिकुल मेरे तरह कि पैलिनोमियल अगप तरी टर्म्स आर्कॉल ट्राइनोमियल जी लिए तर्म रहें वह पुअ मतलब 3 हो जहां मोनोमिन सिंगल बाइ मिन स्था नोमिल क्या पॉलिनोमिल प्लिनो Miss एसमय से क्या कि आप आप व् leader academy में ऑण उनलगा दो क्या होगा हॉ आ सब्सक्राइब बना सेत होग इसमें तीन टर्म है डिकरी डिकरी का होता तो इसका डिगरी कितना इस पोलिनोमियल का आप बोलोगे दूहजार इक्जाम कब है 2021 में अगर यहां पे 2021 iale किस प्लस एक्स लिखा यह तो इसका डिगरी कितना इस पोलिनोमियल का डिगरी कितना आप बोलोगें 2000 केस कि इसका देखो तो इसका डिगरी कितना है यहां पर कि यह कि इसका डिगरी हाईस डिगरी कितना सेवन अपर सेब डिग्री ओफ्री no conception prima Prix इसका 6 डिग्री पाचांग सकते हो ना डिग्री ओफ एन जीरो कॉंस्टेंट पॉलिनोमियल इज जीरो अगर तुमको बोले इस पॉलिनोमियल का डिग्री क्या है इस पॉलिनोमियल का डिग्री कुछ नहीं लिखा हुआ इसका मतलब वन लिखा है वन पे पावर एकस पे आहा हूं। वह क्या है? Types of polynomial on the basis of number of terms अब जो बता रहा हूं Types of polynomial on the basis of degree degree के हिसाब से इस प्रफ़ेनोमियल अब डिगरी वन िस कोल्ड लीनियर, linear, linear का मतलब ही होता है single, one degree, linear, this time polynomial of degree two is called quadratic, example भी देख सकते हो, इस पे कितना degree 1 इस पर कितना one इस पर वशन देखरे हो सब फरी यह वर्प पर डिग्री देखना है अगर तुमसे ऐसे करके फुजर 3x फुलस फूर्ट पर पावर के कितना तू मत बोल देना इसका डिगरी कितना कियो है क्वेरियrie डिखा जाता हमेशा वैरियेवल कहें डिग्री इस पर यह इसे का लिए वे करें आड़ा एक सब्सक्राइब करें है कि सब्सक्राइब के खेलें को इसमें मोस्तना है तो किस आइएश्य पावर देखना है इसलिए क्या हो गया यह ग Hack इसमें दो दिख रहा है इसमें एक्स वाइड और एक यहां एकल यहां कि तना दो बन गया तंद है आज है एट पॉलिनोम्य ऑफ डिग्रीदि जिसमें डिग्रीज़िविए हो गया हो त्लिग थिसमें अभी आपको पढ़ना है क्वाड्रेटिक ही परना मैंल आपको पढ़ना जिसका पावर 2 वह क्या वन गया क्वाड्रेटिक यह वह आपको पर क्वाड्रेटिक लिनियर पावर वन क्वाड्रेटिक पावर दो क्यूबिक पावर थेरी जिसमें एक टर्म रहेगा मोनोमियल जिसमें दो टर्म रहेगा बाइनोमियल तीन तर्म रहेगा ट्राइनोमियल सिंगल टर्म टू टर्म थेरी टर्म बाइनोमियल ट्राइनोमियल कि जाओ नियुक्त को इस तरह से लिठा हुआ है डिफनेशन से क्या समझना समझना ज़रू जिसमें एक बहुत बादारी गाए पीफोल पॉलिनोमियाल और यह जो X लिखा हुआ है ना यह जो X लिखा हुआ है यह X इसका मतलब आने वाला जो भी भेरियेबल होगा ना वह क्या होगा अनली इन एक्स निथे जीरो एक्स अपक्या है कॉफिसेंट है constant है ना तो डिगरी और N क्या है highest यह जो N है तुम्हारा यह जो N है यह क्या है N is called degree this N is called degree N is called the degree of the polynomial और यह जो हर एक individual है यह हुआ यह हुआ यह क्या हो गया है this is called term in particular A0 A0 यह सब नाम है पहला टर्म दूसरा तीसरा करके constant यह constant term यह सब क्या है इन पार्टिकूल अगर यह सब 0 रहे all the constants are 0 वे गित 0 polynomials जीरो पॉलिनोमियल पॉलिनोमियल जिसमें सब टर्म 0 रहे 0x square प्लस 0x क्या 0 into 0 यह तो 0 ही बन जाए मतलब जितना भी constant दिख रहा है इसमें मैं एक बार मिटा देता हूं जीरो पॉलिनोमियल होने के लिए 0 polynomial होने के लिए इसमें से हरे एक इंडिविज्वल हरे इंडिविज्वल यह जीरो यह जीरो यह जीरो यह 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 पूछा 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 जा चुका है डीगरी औफ है का कं स्टेंट पॉलिनोमी्यायर के-पिसमें अ grica झाल ग्रिक्ति फालिव कुछे है और क्या देखिए इस्कालव और जीस करो पुस्टन के देखिए श्युक्रीний कर दिगरी और अ जिरो पॉलिणोमीयर अ सब्सक्राइब होतोदोर ड़ी फैर जिरो पॉलिणोमीयल क्या होगा तो एंसेंसर में आपके पता सकते हो इसका समय सब् wondering को capacit डिगरी 46 हट दीड़ने सोरी डिलिव प्रिसटमरी जीड़ो होग यहां के जीन और डिविए फेजिरो पॉलिनोमियर इस नॉट डिवाइब समझना आ गया दिविए फेजिरो पॉलिनोमियर इस नॉट डिवाइब यहां पर एक और टर्म लिखें डिरते हैं रहां पॉनस्टेंट्ट नंजीरो और स्ट्न यंग डिविए फॉनस्टेंट्न नंडे कलो कि तुम बोले जियू फोरा विस इसका बताया है निविए फॉनस्टेंट्ट्ट नंजीरो पॉलिन में जीरो को चुछ होता है और खासे जीरो का undefine होता है उसको डिफान नहीं कर सकते हो जिएस प्रेशन में एक्स का यह पूट करोगी की रिजल्ट जीरो देदें आप बताओ इस एक्स प्रेशन में अगbil का इचलो पूट करो की ली तुम बोले अगर एकस को अगर एकस इक्षन कहल टो मैंनस टूपूट कर दैंगे नंस i3 रिजल्ट गूर्द नेम बच्छा समझी ने पठास्त माइक्स a यूज़ैन सा्थ नमबर जिसको फूट करने प्ली पोलिनौर्नियर और प्रेख फोल आज अगर इसी को एक्स प्लस तू बोल रिसका जीरो जी जिलो कितना एक्स का वो है लो जिसको पूर्ट करने पर जीरो दे तरह कौन चाहर माइनस-2 रहेंगे तब ही तो जेटने जीरो पॉलिनोमियल जीरो है कुछ भी रख दो तो जीरो ही दे ही देगा तो यह लाइन आपके लिए खास के इंपोर्टेंट है यह लाइने फिर से बादो कि एवरी डियल नंबर इज जिरो ओफ अबली पॉलिनॉमी ना जिरो गॉंस्टैन्ट पॉलिनॉमियल है दो जी यह दोनों पाइंट आप याद कर लिए जुक्त है इने आप अधा यह टी कोडियर में राइट पॉलिनॉमियल का कितना होद्रक्स बावर दो इसलिए दो एक साल मतलब 100 पालिणों मेरु वैसा बैनल की रीजालिट और जाए ना अए इसका मोचल काउनर की पालिणों मेरर उन्हक्то के घो मेंसारी पालिणों मेरुट सब्सक्राइब इसका जिमेट्रिक मेनिंग क्या हुआ जिम इलिनियर पॉलिनोमिय यह मैं एक रूट दिनियर में एक रूट्स क्वादि इन डूरूर्स क्यूबिक में धिरी रूट्स नेमली मायनस भी बाइद ए एक स्कोडिनेट दो the point where the graph y equal to intersect उसी को तो बोलते हैं solution जहां पर intersect कर जाए देखिए नेखिए यहां पर ग्राफ इसका अगर ग्राफ ड्रॉप करोगे टेबल बनागे ग्राफ चप्टर में फिर से समझा दूँ है एक्स का वहलू अगर जीरो पुट करोगे एक्स का अगर वहलू तो जीरो पुट करोगे तो य का वहलू कितना आजाएगा वाई का वहलू सब्सक्राइब लिए फ़ाइब टॉट करोगे तब एक्स का वहलू फाइब टॉट यहां दिख रहा है 2.5 यूनिक सॉलूशन हो गया यहीं कहा रहा है कहा रहा है और जी रूफ द लिनियर पॉलिनोमियल इस फाइब बैट टू इज पॉइंट विर द ग्राफ ऑफ द पॉलिनियर एक्वेशिंस मीट्स द एक सक्षी जहां पर एक सक्सेश को कट करेगा जहां पर एक सक्सेश को कट करें कितना तो कि अधिक करें कि अधिक करें कि फोन कर दो कि जहां पर ग्राफ पर लिनियर एक्वेशिंस यह जहां पर एक सक्सेश को कट करेगा वही क्या हो गया सॉलूशन हो गया linear polynomial linear polynomial के पास हमेशा exactly एक स्लूसन होता है क्वाद्रित के पास दो सलूसन होता है थेक for any quadratic polynomial ax square plus bx plus c the graph of the corresponding equations y equal to ax square plus bx has one in two sets का जो अग्यों क्योंब क्याइतिक का Linear का अगर shift, Linear का कैसा shift? Linear equation, Linear equation का अगर graph draw करोगे, state line Quadratic का graph कैसा होता? Quadratic का U shift, U shift, U shift, या तो U as upward नहीं तो U downward, यही 2 shift होता है quadratic का कि इसमें मैं बताने का कोशिश भी किया हूं यह जो नीचे की तरफ है यह किसका है क्वाड्रेटिक का गराफ आप से अगर पूछे क्वाड्रेटिक का गराफ कैसा तो यू सेफ्टी यू सेफ्ट ऑपनिंग अपवाड नहीं तो डाउन वाइड डोनों होता है अगर इसका अगर जीरू हम पूछे तो कितना हो जाएगा अर्द प्रीशिट्स दप्वाड एक्स कोडिनेट ऑफ दो पॉइंट वेर दे ग्राफ अगर जीरू हम किसी भी एक्वेशन का पूछे ना अगर हम उसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो वह एक्स एक्सिस को कट करेगा प।ू o trzeba और ग्राफ हों करthe एक्स एक्स एक्सिस को जिस पंट पे ट्रॉपहर वहीं उसका क्ला हओगा जीरीज होगा अगर अगर लिनियर से दोएक पॉइंट पकाइट तो कॉईंट पे इन्हिए अगर यह क्या है ये एक से सीक्षे यहां पर कडु कर रहा है यहां पर कट राएग किनर की क्वेश्न दो जितना पॉइंट पे कट करेगा उतना जिरो जाएगा यहां भी देख सकते हो यह कट ही नहीं का गागा है इसका सॉलुशन ही नहीं नहीं इन जैनल जिएन पोलिनोमियल फडिव डिव डिव बडिव द ग्राफ उडप उड फेल पर नहीं बोल देख पुए था जैसा बोला हूं इस बोला हूं अगर डिवन पॉलिनोमियल अफ डिग्री एन अभी अगर डिग्री अगर डिग्री वन तो जिरोज कितना zeros one degree two तो zeros कितना two degree three zeros कितना three इसी तरह अगर n degree के लिए पूछे तब अगर degree n है तो उसका solution भी या zeros भी कितना हो जाएगा degree n at most n zeros अगर degree n है तो zeros कितना n degree one तो number of zeros one degree two तो number of zeros two degree three number of zeros three इसी तरह डिग्री 2020 है तो कितना जिरू 2020 कि रिलेशन इसके बीच का रिलेशन क्या है ना अगर इसका हम फैक्टराइजेशन करेंगे देखो तो फैक्टराइजेशन करेंगे अगर इसको जीरो के इक्वाल पूट करो गया और यहां से क्या आएगा अगर यह दोनों को नेक्स अगर आड़ कर देते हैं वी अब्सक्राइब सम एट करेंगे कि थना 7 बाय2 यह 7 TV क्या है त्यू अग्Now 7 p lg 6 न है माई बसे दिखोती है इसमें डिशेट दिया हुआ है तो वही की को बताया गया इसमें कॉफिसिंट और एक्स का कॉफिसियंट और एक्स स्क्वायर का उसमें डिभाइड दे दिया गया कि अग्या अब प्रोडक्ट अब जीरो दुनों को प्रोडक्ट करो गए तो अब अब लोग उसे पर हो माइनस बीवाय यह और यह सी घाय को इन ज़ेनरल आलफा और बीटा दो जिरो दुक्ट अग्रने में में सब्सक्राइब यह गांप आश्यू यह क्या है जिसका जी रोज आ धीडा इस तरह से भी आप मालूम कर सकते हो सम अप्we critic law minus Detroit call करने का तरीका अब मेन की अगर तुमसे कुछ एज टैप का एक प्लिनों मियल बताओ एक फालिनों हेल बताओ जिसका जिसका हम सिरूज सिर्व nov 2 और सिकेंड जिलोज का ठीड의 पArtagnan नहीं है वियो बोलोगे एक सऌक्क्वायर माइनास समआफ जी साइस समँ ऑफ 2 0 इम्टू एक्स प्रोड़क्ट अब जिसरेए है पुरोड़क्त ऑफ जीस शांे इसमें कैक स्क्वायर अडी सम एक सस्क्क एक प्रोड़क्त इतना थी तूजाल इस यह पॉलिनोमियल हो गया जिसका सम इतना है प्रोड़क्त इतना है बात समझ में आ रहा कि इन जन्रल लिख दिया पीसे ध्यान में रख सकते हो अलफा प्लस बीटा सम ऑप जिरोज इक्वाल इक्वाइब बाइब बॉड़क्त ऑफ जिरोज इक्वाइब कब अलफा अनवीटा आरदा जीरोज यह मतलब रूट्स है जीरोज को आप रूट्स भी बोल सकते हो रूट बीजन एल्गोरिट्व आप जैसे पढ़े होगे तक छोटे कलास में फरह होगे की कर निभाइदअट इकॉल तो दिवाइजर इंटर कोसरे ते फ्लस रीमंदर बस एसी को धियान में रखते हुए डिवीजन एलगोरिदिम बनाया गया है तिसी को धानमे रखते रुए रहें जैसे देखोता यह जो टर्म है यह ञ़ेड करना है किछ से भाट करना एक स्स प्लस टूँ से डिभाइड करना है तो एक स्वास्ट स्स रिखें गया इन द्ँखा गया एक। भाग दे रहां इसे 6 767 से यह चीज पढ़ summat है कोई बात नहीं से दिखो कि कैसे दिव्हर दिया दाता एक से स्क्वर्ट से यह कट गा फिर यह इस तरह कितना ना कि अटने किसेंट कि इतना होगा रिमेंडर माइनस थाटिवन होगा अगर यह दुनों को डिवाइजर को यह वला को इससे मल्टिपलाय करोगे oh हुआμεूअटेप्लाइ करोगे तो मल्टिप्लाइया किया गया और यह लिमेंडर को एड़ कर दोगए मपिबंडर को एड़ को में मीडिल वाला पाट । अच्छे-टी आ जाएगा इस सबस्कारा कि प yang कि अच्छा को अच्छा को अच्छा को तरह से कंप्लीट होता है डिवाडेंट इन्टु डिवाइजर कोईशन प्लस रिमेंडर कि तो अच्छा है थैंक्यू बूलने से पहले जिसे सब्सक्राइब करना कितना सब्सक्राइब अब तुम ही बताओ तुम ही बताओ सब्सक्राइब करें लेमेंडर यहां जाके 15 आ गया इसी तरह काता है यह जो क्या है कुछ इसको इससे मल्टिप्लाइ करके यह वला एड कर देंगे तो यह 15 आजाए गे वह तो का ता डिभाइड एंड डिवाइजर प्लस रिमेंडर क्या डिवीजन अलगोरिद्यम इसी को तो डिवीजन अलगोरिद्यम नामचिपका दिया गया को यह दो यहां निचे वख्यान नहीं रहना है क्यों कि हम रियल नंव्र नहीं रिजनल नंबर पर एचे नंबर इंद सफीवाइघ्या जेहां पर नीचे वैला हो जाएगा डरी इसी रिजल्ट को क्या बते हैं डिवीजन एल्गुरीटिम जिससे भाग दे रहे हैं वो और जो आ रहा है भाग देने पर उधनुक मल्टिप्लाइब करेंगे और इमेंडर को एड़ करेंगे तो वह आ जाएगा कि इस तरह से आपका जीरो लेवल और पॉलिनोमियल खतम हो रहा है कल जो मैं स्टार्ट करूंगा कल जो स्टार्ट करूंगा वह दिखने लाइक होगा पढ़ाए मैं उसमें एक्जाम का कुस्चन भी कराऊंगा कॉंसेप्ट भी कराऊंगा और खास के जो क्लास टैंथ में क्ल इंपोटेंट भी भी है वेडिए इंपोटेंट होगा मैं वू सब चीज को मैं डिसकस करूंगा लेकिन आप सबसे रिक्वेस्ट है यह वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि यह क्या है बेसिक जीरो लेवल इस से नीचे से तो जाकर नहीं को पढ़ा सकता है फिर भी मैंन हमें छोटा सा परियास किया है अगर आपको यूजफूल लगे तो हमें बताइए अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो आप हमें मेल कर सकते हैं इस पर कि दिनेश एस पीजे वनफोर्ट वन एडरीट जीमें डॉट कॉम थैंक यू हवा नाइस दे जैहिन वन दे मात्रा